Drishti IAS के इन फोकस प्रोग्राम में एक बार फिर आपका स्वागत है। मेरा नाम है मनीष। हाल ही में दुबई में 12 दिसंबर को संपन्न COP28 की बैठक में जीवाश्म ईंधन, कोयला, methane और नवीकरणीय ऊर्जा से संबंधित महत्वपूर्ण निर्णय लिए गए। लेकिन क्या ये निर्णय जलवायु परिवर्तन के प्रभावों को सीमित करने में कामयाब होंगे, यानी COP28 की बैठक को क्या कामयाब माना जाना चाहिए? इसी विषय की पड़ताल आज हम इन फोकस के प्रोग्राम में करेंगे और हमारे टॉपिक का नाम होगा क्या COP28 को सफल कहा जा सकता है। सबसे पहले देखते हैं कि इस पूरे टॉपिक के अंतर्गत हमारी चर्चा के क्या पक्ष होंगे। सबसे पहले हम उस खबर को जानने का प्रयास करेंगे जिसके कारण ये पूरा टॉपिक चर्चा में आ जाता है। इसके बाद हम ये देखेंगे कि COP28 की बैठक जो दुबई में संपन्न हुई है उससे किस प्रकार की उम्मीदें थी और इससे किस तरह के परिणाम बाहर निकले हैं। यानी परिणामों का मतलब यह है कि क्या ये जलवायु परिवर्तन के प्रभावों को सीमित करने में बैठक कामयाब हो पाई है। अंत में आपके लिए एक अभ्यास प्रश्न होगा और इस प्रश्न का उत्तर आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके देना होगा। ये जो पूरा विषय है आप जानते हैं आईएएस की मुख्य परीक्षा के सामान्य अध्ययन प्रश्न पत्र 3 से जुड़ता है, उसके पर्यावरण संबंधी खंडों से जोड़ करके आप इसे देख सकते हैं। सबसे पहले देखते हैं कि ये खबर कहाँ से ली गई है। खबर इंडियन एक्सप्रेस न्यूज़पेपर से ली गई है और खबर है COP28, what were the most important decisions where they fell short. सबसे COP28 के सबसे महत्वपूर्ण निर्णय कौन से रहे और क्या वे निर्णय जलवायु परिवर्तन के प्रभावों को सीमित करेंगे। आप जानते हैं जैसा कि अभी आपको बताया गया कि किस प्रकार से 30 नवंबर से 12 दिसंबर तक यूनाइटेड अरब एमिरेट के दुबई में COP28 की बैठक हुई है और इस बैठक में ही काफी उम्मीदें थी कि विश्व ग्लोबल वार्मिंग के क्या उस स्तर को प्राप्त कर पाता है जहां पर वो ग्लोबल वार्मिंग यानी वैश्विक तापन वृद्धि को 1.5 डिग्री सेल्सियस तक सीमित करने में कामयाब हो पाएगा। तो इस बैठक से किस प्रकार की उम्मीदें थी, सबसे पहले यही जान लेते हैं। सबसे पहले बात तो यह है कि इस बैठक को एक अंतिम अवसर के तौर पर देखा जा रहा था। दिसंबर 2015 में पेरिस जलवायु परिवर्तन सम्मेलन के अंतर्गत जो दुनिया ने अपना एक लक्ष्य तय किया था कि वैश्विक तापन में जो वृद्धि है, वैश्विक तापन में होने वाली वृद्धि को पूर्व औद्योगिक स्तर के मुकाबले 1.5 डिग्री सेल्सियस तक सीमित करना है।
तो इस तरह के महत्वपूर्ण निर्णय लेना कि ये वैश्विक तापन वृद्धि इस सीमा तक सीमित रह जाए, इसके लिए इस बैठक को महत्वपूर्ण माना जा रहा था और इसी के कारण इसका जो मुख्य एजेंडा था वो एजेंडा था global stock take. Global stock take का क्या मतलब होता है? global stocktake का मतलब है व्यापक तौर पर इस प्रकार का मूल्यांकन करना कि जलवायु परिवर्तन के खिलाफ लड़ाई में हम लोग कहाँ खड़े हैं, हम लोगों ने कितनी प्रगति की है और इस प्रगति के आधार पर ही इस बात का मूल्यांकन करना कि किस प्रकार के कदम उठाए जाने की आवश्यकता है, किस प्रकार के कदम उठाए जा सकते हैं, इसको कहते हैं global stocktake. इसी के अंतर्गत पेरिस जलवायु परिवर्तन सम्मेलन 2015 में, दिसंबर 2015 में यह महत्वपूर्ण निर्णय लिया गया था कि इसका आवधिक स्तर पर मूल्यांकन किया जाएगा। ग्लोबल स्टेक स्टॉक टेक को आवधिक स्तर पर बार-बार इसका मूल्यांकन किया जाएगा, यानी जलवायु परिवर्तन की लड़ाई में हम लोग कहाँ खड़े हैं, आवधिक स्तर पर यह मूल्यांकन होगा। और इसका जो पहला मूल्यांकन है ये वर्ष 2023 में ही हुआ है और अब से हर वर्ष, हर पांच वर्ष के बाद इसका मूल्यांकन होगा। इसलिए global stocktake की महत्वपूर्ण भूमिका है जो हमें ये सुनिश्चित करने में महत्वपूर्ण साबित होगी कि वस्तुतः हमारे द्वारा उठाए जाने वाले कदम कितने काफी हैं और कितने नाकाफी हैं और उसी के आधार पर आगे भविष्य के निर्णय लिए जा सकेंगे। इसी के अंतर्गत ये बात महत्वपूर्ण हो जाती है कि वर्ष 2023 के जो आंकड़े विभिन्न अध्ययनों से निकल करके आते हैं वो ये दिखाते हैं कि वर्ष 2023 अब तक का पूरे इतिहास का सबसे गर्म वर्ष रहा है और इस वर्ष 2023 के 80 से अधिक दिन ऐसे रहे हैं जहां पर वैश्विक तापन 1.5 डिग्री सेल्सियस के बराबर या उससे अधिक था, यानी इसको इतिहास के सबसे अधिक गर्म वर्ष के रूप में देखा जा रहा है। और यही ये दिखाता है कि ग्लोबल स्टेक की जो स्टॉक टेक की जो व्यवस्था है, यानी 1.5 डिग्री सेल्सियस तक वैश्विक तापन को सीमित करने के अंतर्गत जो कदम उठाए जाने चाहिए वो पूरी तरह से नाकाफी है और हम इस लक्ष्य में पूरी तरह से पिछड़ रहे हैं, यानी हम ग्लोबल स्टेक की भी पूरी व्यवस्था का प्रयोग नहीं कर पा रहे हैं और इसकी व्यवस्था का प्रयोग नहीं कर पा रहे हैं। इसी के लिए जरूरी था कि COP28 में महत्वपूर्ण निर्णय लिए जा सके। अब हमारे लिए जानना महत्वपूर्ण है कि COP28 में किस तरह के निर्णय लिए गए और वो किस तरह से नाकाफी हैं। अगर नाकाफी हैं तो किस तरह से हैं और अगर कुछ निर्णय बेहतर हैं तो वो किस तरह से हैं, ये जानना महत्वपूर्ण है। सबसे पहला निर्णय जीवाश्म ईंधन को लेकर के है। जीवाश्म ईंधन को अब तक किसी भी कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज यानी कोप की बैठक में जो किसी भी अलग-अलग देशों के, आप जानते हैं कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज में जो जलवायु परिवर्तन पर प्रत्येक वर्ष सबसे बड़ी बैठक होती है, तो इस कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज में जलवायु ईंधन पर पहली बार बड़े स्तर पर व्यापक विचार विमर्श हुआ है। अब तक किसी भी कॉप बैठक में इस तरह का विचार विमर्श नहीं हुआ था और ये बात कही गई है कि इससे धीरे-धीरे बाहर निकलने का प्रावधान करना चाहिए। प्रत्येक देश को धीरे-धीरे जीवाश्म ईंधन के प्रयोग को सीमित करना चाहिए ताकि वर्ष 2050 तक नेट जीरो के लक्ष्य को, वैश्विक लक्ष्य को प्राप्त किया जा सके। नेट जीरो का क्या मतलब होता है? कार्बन उत्सर्जन के उस स्तर, उस स्तर को प्राप्त किया जा सके जहां पर जितना कार्बन उत्सर्जित किया जा रहा है उतना ही हमारा जो नेचुरल सिक्वेस्ट्रेशन व्यवस्था है, नेचुरल कैप्चर व्यवस्था है कार्बन के को कैप्चर करने की, जैसे हमारे महासागर, जैसे हमारे जंगल, वो उसको अवशोषित करने में सक्षम हो। यानी कार्बन का किसी भी तरह से नेगेटिव इंपैक्ट हमारे जलवायु, खासतौर से वैश्विक तापन को बढ़ाने में ना पड़े। आप जानते हैं कि वैश्विक तापन को बढ़ाने में सबसे ज्यादा योगदान कार्बन डाइऑक्साइड का ही है। तो नेट जीरो के लक्ष्य को 2050 तक प्राप्त किया जा सके, इसके लिए बात की गई है कि इससे धीरे-धीरे जीवाश्म ईंधनों के इस्तेमाल से देशों को बाहर निकलना चाहिए। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि जीवाश्म ईंधनों को फेज आउट करने की बात थी, यानी चरणबद्ध तरीके से इसके इस्तेमाल को समाप्त करने की बात थी। इस शब्द को बाहर निकाल दिया गया है। साथ ही अगर इस शब्द को रख भी दिया जाता तो किसी तरह के टाइम फ्रेम की बात नहीं की गई है, किसी तरह की समय सीमा का उल्लेख नहीं किया गया है। इसलिए जीवाश्म ईंधन को किस तरीके से प्राप्त किया जाएगा और किस तरह के लक्ष्यों के साथ प्राप्त किया जाएगा, इस बात का उल्लेख COP28 के किसी भी मसौदे में नहीं किया गया है। इसलिए इसकी एक सीमा स्थापित हो जाती है। उसी प्रकार से नवीकरणीय ऊर्जा के इस्तेमाल पर एक महत्वपूर्ण निर्णय ये हुआ है कि प्रत्येक देश को वैश्विक स्तर पर सभी देश निर्णय लें और नवीकरणीय ऊर्जा जैसे सोलर एनर्जी, जैसे विंड एनर्जी, इनके इस्तेमाल को बढ़ाएं और इस्तेमाल को 3 गुना करें। इस्तेमाल को 3 गुना करने से क्या होगा? और साथ ही जो ऊर्जा दक्षता है, ऊर्जा दक्षता, ऊर्जा दक्षता को प्रतिवर्ष वार्षिक तौर पर इसकी क्षमता को दो गुना, दो गुना तक बढ़ाएं। इससे क्या होगा? इससे ये होगा कि एक अध्ययन के मुताबिक इससे वार्षिक स्तर पर 7 billion ton carbon dioxide, carbon dioxide का उत्सर्जन कम किया जा सकता है, जो अपने आप में उत्सर्जन के स्तर पर एक बहुत बड़ा मानक है। ये बातें COP28 के अंतर्गत कही गई हैं और ये एक महत्वपूर्ण लक्ष्य है।
इसी प्रकार से जो कोयला है, कोयला का आप जानते हैं कि जो जीवाश्म ईंधन है, जीवाश्म ईंधन में तेल, प्राकृतिक गैस, प्राकृतिक गैस और कोयला आते हैं। कोयले के संदर्भ में एक महत्वपूर्ण निर्णय क्या है? कोयले के संदर्भ में महत्वपूर्ण निर्णय ग्लासगो की कोप बैठक में 2021 में लिया गया था, जहां पर इसको फेज डाउन करने की बात थी। फेज डाउन करने की बात क्या है कि धीरे-धीरे इसका इस्तेमाल कम, कम किया जाना चाहिए, इस स्तर की बात थी। लेकिन फेज डाउन करने के साथ-साथ कोयले के इस्तेमाल को तभी कम किया जा सकता है जब इतनी इनबिल्ट व्यवस्था कार्बन कैप्चर की डेवलप की जा सके, क्योंकि कोयले के इस्तेमाल को कम करने के अंतर्गत आप जानते हैं कि बिजली संयंत्र जो स्थापित होते हैं खास तौर से विकासशील देशों में, उसमें कोयले का सबसे बड़ा इस्तेमाल होता है। हमारे देश में जो बिजली संयंत्र स्थापित हैं वो ज़्यादा तापीय बिजली संयंत्र स्थापित हैं, वो ज़्यादातर कोयले पर ही आधारित हैं और इसमें कोयले की जो भागीदारी है वो 74.3% है। इसलिए इसका, इस प्रावधान का उल्लेख करना कि इसको धीरे-धीरे फेज डाउन किया जाना चाहिए, इसका विरोध भारत, चीन और दक्षिण अफ्रीका जैसे देशों के द्वारा किया गया। इसलिए किया गया क्योंकि ये बड़े स्तर पर तापीय बिजली संयंत्रों का प्रयोग करते हैं जिसमें कोयले का बड़े स्तर पर इस्तेमाल होता है। इसलिए किसी भी तरह की व्यवस्था जो कॉन्क्रीट व्यवस्था है कोयले के संदर्भ में COP28 में नहीं की जा सकी है। उसी प्रकार से methane को लेकर के, methane को लेकर भी इसमें बड़े स्तर पर विचार विमर्श हुआ है COP28 में को लेकर। और methane को आप जानते हैं कि ये कार्बन डाइऑक्साइड के बाद जो ग्रीन हाउस गैसेस हैं, ग्रीन हाउस गैसेस के स्तर पर जो इसका विस्तार है वो एक ऐसी गैस है जो ग्रीन हाउस गैसेस के विस्तार में 25% की भागी, भागीदारी रखती है। लेकिन methane का एक महत्वपूर्ण योगदान ये भी है कि ये कार्बन डाइऑक्साइड से, कार्बन डाइऑक्साइड से लगभग 80 गुना ज्यादा शक्तिशाली है ग्लोबल वार्मिंग, वैश्विक तापन में योगदान देने के अंतर्गत। इसकी जो पावर है वैश्विक तापन में वो कार्बन डाइऑक्साइड से लगभग 80 गुना ज्यादा है और इसीलिए 80 गुना ज्यादा है। लेकिन methane का जो प्रमुख स्रोत है उत्सर्जन के, वो कृषि और पशुपालन, पशुपालन है। इसलिए विकासशील देशों द्वारा इसका भी विरोध किया जाता है। और भारत जैसे देशों में क्यों विरोध किया जाता है? क्योंकि methane को कम करने के लिए जरूरी है कि कृषि के पैटर्न में व्यापक स्तर पर बदलाव करने होंगे, जो कि विकासशील देशों के लिए पूरी तरह से वर्तमान अगर आर्थिक ग्रोथ के स्तर को देखा जाए तो बिल्कुल असंभव है। इसलिए भारत जैसे देशों द्वारा इसका विरोध किया गया और methane के संदर्भ में भी स्वीकार तो किया गया कि methane की एक बहुत बड़ी भागीदारी है और वर्ष 2030 तक इसको समाप्त किया जाना चाहिए। और ग्लासगो वर्ष 2030 तक इसमें महत्वपूर्ण निर्णय लिए जाना चाहिए इसके उत्सर्जन स्तर को कम करने का। और ग्लासगो 2023 की जो बैठक थी, 2021 की जो बैठक थी, उसमें भी 100 लगभग 100 देशों के एक समूह ने निर्णय लिया था कि वो वर्ष 2030 तक लगभग 30 प्रतिशत उत्सर्जन की कमी करेंगे methane को लेकर। लेकिन COP28 की बैठक में किसी भी प्रकार की कोई समय सीमा निर्धारित नहीं की गई है और इसका आधार वर्ष क्या होगा, किस तरह से इसका मापन होगा और किस तरह से उस लक्ष्य को प्राप्त किया जाएगा, इसके बारे में कोई कॉन्क्रीट व्यवस्था नहीं की गई है। तो यहां भी एक सीमा स्थापित इसकी हो जाती है। इसी प्रकार से आप जानते हैं कि जो कम विकसित देश हैं, जो कम विकासशील देश हैं, जलवायु परिवर्तन के सबसे अधिक प्रभाव उसी तरह के देशों पर पड़ रहे हैं। वहीं विकसित देश न केवल अपने विकास के एक स्तर को हासिल कर चुके हैं, बल्कि जलवायु परिवर्तन के प्रभावों को सीमित करने के अंतर्गत किसी भी प्रकार की फंड व्यवस्था, वित्तीय व्यवस्था के निर्माण में उनकी प्रमुख भूमिका है, ताकि अलग-अलग देश अपने जरूरतों को पूरा कर पाएं। जैसे loss and damage fund इसी प्रकार का एक व्यवस्था है। loss and damage fund का यानी जलवायु परिवर्तन के जो प्रभाव है, उससे जो डैमेज होता है, उससे जो हानि होती है, उन प्रभावों को किस तरह से सीमित किया जाए। वर्ष 2022 में इजिप्ट के शर्म अल शेख में जो कोप बैठक हुई थी, उसके अंतर्गत इस तरह के loss and damage fund को बनाने की बात की गई थी। लेकिन loss and damage fund को बनाने की बात भले ही की गई हो, लेकिन इस फंड पर किसी तरह का कोई कदम इसको स्थापित करने के अंतर्गत नहीं उठाया गया था। अब यूएई में जो COP28 की बैठक है, इसके पहले ही दिन इस फंड को संचालित कर दिया गया और अलग-अलग देशों ने इसके अंतर्गत घोषणाएं, अपनी प्रतिबद्धताएं घोषित करनी शुरू कर दी, जिसमें संयुक्त अरब अमीरात ने सबसे पहले घोषणा की और ये सम्मेलन खत्म होते होते 800 मिलियन डॉलर के फंड की प्रतिबद्धताएं जताई जा चुकी थी, जो विकासशील देशों के लिए भविष्य में एक बेहतर कदम उठा सकता है इसके अंतर्गत। तो इसी प्रकार से ये एक सकारात्मक कदम है COP28 का। इसी तरह से अनुकूलन पर वैश्विक लक्ष्य निर्धारित करने के अंतर्गत COP28 में किस प्रकार के निर्णय हुए। अनुकूलन को विशेष तौर से आप इस प्रकार से समझें कि जलवायु परिवर्तन के वर्तमान और भविष्य के प्रभावों के साथ तालमेल बैठाने की जो प्रक्रिया है उसी को अनुकूलन कहते हैं। अनुकूलन के अंतर्गत किसी भी देश को अपने सामाजिक, आर्थिक और पारिस्थितिकी ढांचे को इस प्रकार से विकसित करना होगा ताकि उसमें जलवायु परिवर्तन के प्रभावों को झेलने की, उसका प्रतिरोध करने की एक क्षमता आए, यानी उनमें लचीलापन आए, उनमें रेजिलिएंट आए। तो इस तरह की व्यवस्थाओं का निर्माण करना होगा और इसके अंतर्गत जो वैश्विक लक्ष्य हैं उनको भी निर्धारित करने की आवश्यकता है। ग्लासगो 2021 में इस प्रकार के कुछ लक्ष्यों की पहचान की गई थी, जैसे जलवायु परिवर्तन के कारण जो पीने के पानी की जो कमी होती है तो उस कमी को किस प्रकार से, वाटर स्कार्सिटी को किस तरह से कम किया जाए, जो खाद्य प्रणाली पर प्रभाव पड़ने की उम्मीद है उसको किस तरह से सीमित किया जाए, खाद्य और आपूर्ति श्रृंखला के प्रभाव को किस तरह से सीमित किया जाए, इन सारे कुछ लक्ष्यों की पहचान की गई थी, लेकिन इस पर और अधिक करने की जरूरत है और इसकी रूपरेखा को दृढ़ करने की आवश्यकता है। साथ ही इसके लिए भी एक वित्तीय फंड की आवश्यकता पड़ेगी, जिस वित्तीय फंड पर अभी किसी तरह का कोई निर्णय नहीं हो पाया है, तो इसमें भी एक अभाव की स्थिति देखने को मिलती है। कहने का मतलब है COP28 की बैठक ने कुछ महत्वपूर्ण निर्णय लिए हैं, लेकिन जलवायु परिवर्तन के प्रभावों को कितना सीमित करने में सक्षम हो पाएगा ये भविष्य ही बता पाएगा और इसकी संभावना काफी सीमित दिखाई दे रही है। अंत में आपके लिए एक प्रश्न है। प्रश्न क्या है? निम्नलिखित में से कौन सी ग्रीन हाउस गैस वैश्विक तापन यानी ग्लोबल वार्मिंग उत्पन्न करने में कार्बन डाइऑक्साइड से लगभग 80 गुना अधिक शक्तिशाली है? आपके ऑप्शंस हैं ओजोन, methane, क्लोरोफ्लोरोकार्बन या नाइट्रस ऑक्साइड। इस प्रश्न का उत्तर आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर दीजिए। अंत में आपके लिए एक सूचना है और सूचना यह है कि Drishti IAS के सामान्य अध्ययन फाउंडेशन बैच, जिसमें प्रीलिम्स और मेंस की तैयारी आपकी शामिल होगी, हिंदी माध्यम से संबंधित है, ऑफलाइन बैच है, अलग-अलग शाखाओं पर इसकी कक्षाएं प्रारंभ हो रही हैं और एडमिशन प्रारंभ हो चुके हैं। दिल्ली की मुखर्जी नगर शाखा, करोलबाग शाखा में बैच 29 दिसंबर और 31 दिसंबर को शुरू होंगे। इसी प्रकार से जयपुर शाखा, प्रयागराज शाखा और लखनऊ शाखा में भी बैच प्रारंभ हो रहे हैं। जयपुर में 18 दिसंबर से, प्रयागराज में 27 दिसंबर से और इसी तरह से लखनऊ शाखा में 27 दिसंबर से बैच प्रारंभ हो रहे हैं। अधिक जानकारी के लिए आप इन नंबरों पर कॉल कर सकते हैं। ये सभी नंबर यहाँ पर दिए गए हैं आपको। इसमें आपके लिए क्या व्यवस्था रहेगी? ये व्यवस्था रहेगी कि प्रीलिम्स और मुख्य परीक्षा की समग्र तैयारी इसके अंतर्गत शामिल होगी। उसी प्रकार से सभी क्लास के नोट्स और 18 महीने तक की दृष्टि करंट अफेयर्स मैगजीन आपको दी जाएगी। हर सब्जेक्ट का क्लासरूम टेस्ट आपको मिलेगा। पूरे कोर्स के दौरान ऑफलाइन एकेडमिक सपोर्ट आपको दी जाएगी और वहीं दृष्टि लर्निंग ऐप पर उसी ऑफलाइन बैच का, बैच के क्लासेस का ऑनलाइन एक्सेस आपको दिया जाएगा, जो कि रिकॉर्ड फॉर्म में अगले 3 सालों तक असीमित बार आपको देखने की सुविधा रहेगी। आप उसको लगातार देख सकते हैं और अपनी तैयारी का मूल्यांकन कर सकते हैं, उसको दुरुस्त कर सकते हैं। फिर से एक नए सेशन में आपसे मुलाकात होगी। धन्यवाद।